हेलो गाइस, तो welcome in our study channel. जैसा कि मैं आज आप लोग के लिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन यानी कि अनेक शब्दों का एक शब्द आपके total thirty five and thirty six question है, ठीक है, जो कि जितने भी आपकी previous exam like SSC, CGL, pre mains आपका हो गया, बैंकिंग, रेलवे, तो एंड गाइस आपको बता दूँ फोर या फाइव मार्क्स ही हमेशा ही CGL का प्री या मेंस का दो आप एसएससी में प्रिपेयरिंग करो तो आपके वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आते हैं एंड ये लोगों को जानना भी जरूरी है। तो चलिए गाइस टाइम को वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं करते हैं। जैसा कि आप लोग को फर्स्ट दिखलाई दे रहा है, इस sudden rush of a large number of frightening people और एनिमल्स, यानी कि अचानक एक a large number of frightening people और एनिमल्स, यानी कि बड़ी संख्या में डरा हुआ लोग, लोग की संख्या अचानक आ रही हो या एक जानवर का, तो उसे हम क्या बोलते हैं, स्टैम्पेड। स्टैम्प का होता है S T A M P E D, stampede, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं enclosed area where aircraft are kept and repaired, यानी कि इनक्लोज्ड एरिया मतलब क्या गाइस, वैसा जगह जहाँ चारों तरफ से आपको घेरा हुआ हो, ठीक है। वे एयरक्राफ्ट यानी एयरक्राफ्ट किसे बोलते हैं, एयरक्राफ्ट आर केप्ट यानी कि जहाँ पे हवाई जहाज आता है ना, तो हवाई जहाज का जो होता है ना वो अपने आके जगह पर अपना रुकता है और उसको बनाया जाता है, उसका रिपेयरिंग हो रहता है या वहाँ पर रुकता है। जिस जिस प्रकार बस स्टैंड होता है, रेलवे का स्टेशन होता है, रेल वहीं पर रहती है, रेल ट्रेन के पास अपने यानी कि स्टेशन प्लेटफॉर्म पर, उसी प्रकार बस का बस स्टैंड होता है। उसी प्रकार पूछ रहे हैं कि एरोप्लेन जो होता है ना जहाँ पे उतरता है या रिपेयरिंग होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, हैंगर बोलते हैं। H N G A R, A R तो याद रखिएगा, हैंगर यहाँ लिखा है और कहीं पे आप देखो ना हैंगर ऑप्शन दूर रहेगा, एक हैंगर कपड़ा जो होता है ना पसारने वाला, वो आपका हो गया हैंगर, वो हो जाएगा ई आर और ये हो जाएगा आपका A R, H N G R, ठीक है। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट में आते हैं, third number, a game in which neither party wins, यानी कि वैसा मतलब एक गेम जिसमें नाइदर पार्टी विंस, यानी नाइदर मतलब होता है ना, ना पार्टी जीता ना ही वो जीता, तो क्या हो गया, दो एक गेम हुआ, मान के चलिए किसी पार्टी में नहीं जीता, नाइदर मतलब है किसी दोनों में से कोई नहीं, तो हम लोग जानते हैं सिंपली वे में पार्टी विंस, यानी कि उसको बोलते हैं ड्रा मैच हो गई, ठीक है, तो वही ड्रा हो गया। Putting to death painlessly to end suffering, यानी कि डेथ का जो किसी इंसान के लास्ट में जो मौत होती है ना, वो जो दर्द होता है ना, बहुत ही पेन होता है, यानी कि बहुत ही दर्द होता है, जो सफरिंग होती है किसी भी तरह से किसी भी रोग से पीड़ित हो, ठीक है, जो लास्ट टाइम होता है, तो उसको बोलते हैं क्या guys, euthanasia, euthanasia, E U T H A N S I A, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं फाइव नंबर, पर्सन और एनिमल लिविंग ऑन अनदर, यानी कि जानवर और मनुष्य रहते हैं लेकिन क्या कहीं और रहते हैं, एक साथ नहीं, अनदर बोल रहा है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं पैरासाइट।
ठीक है, यानी कि जो किसी और पर डिपेंड हो उसको बोलते हैं पैरासाइट। जैसे पर्सन भी अपने पेरेंट्स पे है, एनिमल लोग भी डिपेंड है इंसान पे ही, ठीक है, या अपना रोजी रोटी जो भी है कर रहे हैं तो उसको बोलते हैं हम लोग पैरासाइट, ठीक है। नेक्स्ट है six number, working very hard and very carefully, यानी कोई भी काम करना क्या बहुत ही मुश्किल से और सतर्क होकर, ठीक है, तो उसको बोलते हैं diligent, D I L I G E N T, जिसको हम लोग बोलते हैं मेहनती भी, आपको साइनोमिज और एंटोनिम में आता है, ठीक है। डाइलिजेंट मतलब आता है मेहनत, याद रखिएगा। और एक डिलाइट होता है D E L I G T, यानी कि डिलाइट मतलब होता है खुशी आपका, ठीक है, हैप्पीनेस। नेक्स्ट है eight number, open refusal to obey orders, यानी कि कोई आपको ऑर्डर दिया, आप उसकी बातों क्या रिफ्यूज कर दिए, रिफ्यूज यानी कि आपने एक्सेप्ट नहीं किया, ठीक है, उसको बोलते हैं डिफ्यूज करना है, ठीक है, और ऑर्डर को, तो उसको क्या बोलेंगे हम वन वर्ड स्टेप्स में, defiance, D E F I A N C, defiance. Next है nine number, one who is preoccupied with his own interest, यानी कि जो अपने इंटरेस्ट यानी इंटरेस्ट किसे बोलते हैं, किसी तरह के लाभ पद होना, और उसको क्या होगा एक तरह से मतलब लाभ में रह पर वो प्री ऑक्यूपाइड मतलब बोलते हैं एक घमंड टाइप में, ईगो टाइप में होना, ठीक है, जिसको अंदर अपने किसी इंटरेस्ट के प्रति पर घमंड है, ठीक है ना, तो इसको बोलते हैं ईगोइस्ट। ऐसे बोलते हैं हम लोग, ईगो तुम्हारे अंदर है ज़्यादा क्या, तो ईगोइस्ट बोलते हैं, E G O I S T. Next आते हैं ten number, a long and aggressive speech, यानी कि लंबी हो और कैसी हो, स्पीच भी तो कैसा हो, एग्रेसिव यानी कि आकार आक्रामक हो, आक्रामक यानी कि किस तरह से आपको दुख या मतलब सुनने के बाद एक अंदर से गुस्सा आए और बहुत ही लंबी स्पीच थी, उसको बोलते हैं हरन। जैसे हरास होता है ना, कर्कश, अच्छा सा नहीं, तो उसी प्रकार बोलते हैं एग्रेसिव स्पीच को harangue, harangue, H A R A N G U E, harangue, ठीक है। अब next eleven number, a short story with a moral usually with animals as a character, यानी कि छोटी स्टोरी हो जो कि कैसा मोरल हो, यानी कि जिससे नैतिक हो, अच्छा समझ, यूजुअली विथ एनिमल्स, और उसका क्या हो, किसका कैरेक्टर हो, जानवर का उस पर हो, तो उसको बोलते हैं fable, F A V L E, यानी कि योग होता है। नेक्स्ट है having two opposite feeling at the same time, यानी कि दोनों अदर हो, मतलब एक दूसरे को अपोजिट हो, लेकिन क्या फीलिंग जो दोनों का एक ही समय पर हो, ठीक है, अपोजिट में हो पर फीलिंग दोनों का एक समता, एक समय साथ हो, उसको बोलते हैं ambivalent, A M B I V A L N T. Next आते हैं a song sung at a burial, यानी कि जो सॉन्ग गाया जाता है ब्यूरियल के थ्रू उसको कहते हैं dirge, D I R G E. Fourteen number है ए ग्रुप ऑफ शिप, यानी कि जहाज के जो झुंड में रहता है उसे क्या बोलते हैं, फ्लीट, ओके, और एक जानवर होता है उसका अलग होता है, इसलिए वैसा मतलब वो शिप होता है S H double E P, इसको फ्लॉक बोल सकते हैं, पर ये अलग है, ए ग्रुप ऑफ शिप यानी कि फ्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं फिफ्टीन नंबर में, that which can not be satisfied, यानी किसी भी इंसान को कभी क्या जिसको सेटिस्फाइड यानी कि संतुष्ट नहीं हो, उसको क्या बोलते हैं? Insatiable, I N A C T I A B L E है। हम नेक्स्ट आते हैं टू राइज इन वैल्यू, यानी कि किसी भी ज़रूरत में किसी इंसान का क्या वैल्यू हो, ठीक है, राइज इन अ वैल्यू, उसको क्या बोलते हैं? अप्रिशिएट। सिक्सटी नंबर दिखलाई दे रहा। अब नेक्स्ट आते हैं guys, a building where grains is kept और स्टोर्ड ग्रेनरी, मतलब केप्ट और स्टोर्ड, सॉरी ग्रेनरी बोले, यानी कि वैसी जगह, यानी कि कोई मान चलिए आपको माल गोदाम हो गया, ठीक है, जहाँ पे किसको रखा जाता है? ग्रेन्स को, यानी कि अनाज को रखा जाता है स्टोर रूम में, तो उसको हम क्या बोलेंगे? उसको बोलते हैं ग्रेनरी, यानी कि माल गोदाम इसको बोला जाता है ग्रेनरी, ठीक है। और ग्रेन मतलब आपका अनाज होता है और ग्रेन को रखा जाता है क्या? Granary, G R A N A R Y. अब नेक्स्ट है a period of ten years, यानी कि दस साल को जो होता है उसको क्या बोलते हैं? तो डिकेड बोलते हैं, D E C A D, period of ten years, ठीक है, डिकेड। अब नेक्स्ट है nineteen, moral that govern one's behaviour, यानी कि कैसा हो, नैतिकता हो किसी के द्वारा और उसका बिहेवियर में भी अच्छी हो, मोरल हो, नैतिक टाइप में हो, तो उसको क्या बोलते हैं? एथिक्स, यानी कि good person, awesome person and perfect person, ethics, E T H I C S. Next है twenty, a geometrical figure with eight side, यानी कि जियोमेट, आप लोग जियोमेट्री पढ़े होगे बहुत बार अपना क्लास नाइन्थ एंड टेंथ में, तो जब आप लोग जान रहे होगे, तो जियोमेट्रिक बोला है कि फिगर कैसा हो, जियोमेट्री टाइप में, लेकिन साइड कितना हो, टोटल एट साइड हो, तो उसको बोलते हैं ओक्टा। आपको ऑप्शन में कभी ओक्टाजेनेरियन भी रहेगा या ओक्टाजोन भी रहेगा, ठीक है, O C T A G O N. यदि गाइज आपको उसका ज्योमेट्री फिगर यदि टेन होगा ना तो डेका बोलेंगे, यदि फाइव होगा तो क्या बोलेंगे हम, तो बोलते हैं हम पेंटा, सिक्स रखता है तो हेक्सा, एट रह, सेवन रहेगा तो हेप्टा, और एट अभी हम लोग जस्ट पढ़े ओक्टा, ठीक है। और यदि नाइन साइड रहेगा तो उसको बोलते हैं नोनागोन, और टेन रहेगा तो डेकागेन, याद रखिएगा, ठीक है। आप लोग केमिस्ट्री पढ़े होगे ना, methane ether propane butane pentane hexane heptane octane nonane decane, तो आप लोग बहुत ही अच्छे से जान रहे होगे, ठीक है। It is the size question. Next है ट्वेंटी वन में, one who leaves his own country to settle in another, यानी कि जो अपने देश में country to settle in other country, यानी कि सेटल होने के लिए क्या अदर कंट्री से आ रहा हो, टू सेटल अदर, यानी कि अपने देश से दूसरा जगह में जा रहा हो, दूसरा शहर में बसने के लिए जा रहा हो, उसको बोलते हैं इमिग्रांट, ठीक है, E M I G R N T. यदि ऐसे भी होता है, आई से भी स्टार्ट होता है, आई से कब स्टार्ट होगा, जब क्या होगा जब दूसरा देश से अपना देश में आएगा ना तो इमिग्रांट हो जाएगा, लेकिन अपना देश से दूसरा जगह में तो ई हो जाएगा, ये आपको ई वाला हो जाएगा, E M I G R N T, और आई वाला नहीं, ठीक है, याद रखिएगा। A place where clothes are kept, यानी कि जहाँ पे कपड़े को रखा जाता है क्या बोलते हैं, वार्डरोब बोलते हैं। आप लोग यूज करते होंगे, आप लोग अलमारी वगैरह में ना वार्डरोब टाइप में होता है, तो उसको बोलते हैं कपड़े को रखता है wardrobe, W A R D R O B. अब नेक्स्ट है a person very reserve in speech, यानी कि जो इंसान अपने आप में कोई भी स्पीच देता हो पर क्या उसको अपने कंट्रोल में अपने आप में अच्छा से देने का ट्राई करता हो, बहुत ही कम मतलब बोलता भी हो, उससे क्या बोलते हैं reticent, R E T I C E N T. Next है one who loads and upload ship, upload ship, यानी कि क्या करता है, लोड करता है, अपलोड शिप मतलब यानी जहाज को जब करता है उसे क्या बोलते हैं, stevedore, S T E V E D O R E, stevedore. Load और अपलोड शिप, शिप यानी कि जहाज को जो लोड अपलोड करता है उसको बोलते हैं stevedore, S T E V E D O R E. अब नेक्स्ट है द स्कूल और college in which one has been educated, यानी कि स्कूल और कॉलेज जहाँ पे क्या हो, यहाँ पे एजुकेशन पढ़ाया जाता है, एजुकेशन उसे क्या बोलते हैं, alma, alma mater, alma mater, A L M A M A T R. और जो अनलोड अपलोड करता है शिप पे क्या कहते हैं गाइस, एस टी पी डोर, याद रखिएगा। अब ट्वेंटी सिक्स में आते हैं, a person who preaches religion and in consider to be messenger of God, यानी कि कोई ऐसा इंसान जो कि आपकी धार्मिक से रिलेटेड हो और समझदारी के क्या हो, आपके मतलब जो भी है मैसेज आपने भगवान दुआ की है, ठीक है, आप ब्राह्मण के पास जाते हो या किसी गुरु के पास जाते हैं तो आपके लिए किसी मतलब वो की प्रार्थना करता है, ठीक है, तो वही क्या कहलाता है हमारा prophet, P R O P H E T, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं ट्वेंटी सेवन में, having something more, more than required, यानी कि क्या आपके पास है पर क्या ज़रूरत से ज़्यादा है, तो उसको क्या बोलते हैं, surplus, A C U R P L U S, okay, याद रखिएगा। नेक्स्ट है anger about an unfair, unfair situation और about someone's unfair, anger about an unfair situation और अबाउट समवन अनफेयर बिहेवियर, उसे क्या बोलते हैं, indignation, I N D I G N A T I, indignation nation, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है one who loves his country, यानी कि जो अपने देश को प्यार करता है उसे क्या बोलते हैं, patriot, P A T R I O T, okay, याद रखिएगा। इनकैपेबल ऑफ पेइंग डेब्ट, यानी कि जो क्या हो, इनका पेइंग डेब्ट, यानी कि उसको बोलते हैं जो कोई भी चीज़ मान के चलिए आपने क्या भी ले लिया लोन वगैरह, पर आप देने में क्या असक्षम हो, आपको उधार देने पर असक्षम हो, तो उसको बोलते हैं दिवालिया, यानी कि पूरी तरह से क्या हो गया, उसके पास पैसा वगैरह एकदम नहीं है, एबल एकदम नहीं है अपना जो भी पे करने में जो उधार लिया था, उसको बोलते हैं insolvent, I N S O L V N T. यदि इन को हटा दिया तो सॉल्वेंट हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा, एबल टू पेइंग डेप्ट हो जाएगा, ठीक है, और इन का पेबल लगा दिया तो आपको इंसॉल्वेंट हो गया। उम्मीद करते हैं आपको क्वेश्चन बहुत अच्छी लग रही होगी और वीडियो आपको अच्छे से लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें फ्रेंड के साथ में। नेक्स्ट है pertaining to an individual from birth, यानी कि जिसका किसका जन्म जहाँ से हुआ है ना उस जगह से क्या उसको मतलब कि संबंध रखता है अपने, उसको हम क्या बोलते हैं, तो इंग्लिश में बोलते हैं congenital, C O N G E N T I L, यानी कि जिसे जैसे होता है ना हमारे देश की मातृभूमि, तो वही आपका क्या होगा, पेटेंट एंड बर्थ, जन्म से क्या हो जाएगा, जन्मभूमि, यानी कॉन्जेंटियल। थर्टी टू में आते हैं a person who attract attention with a flashy style, यानी कि कोई भी इंसान अट्रैक्ट हो पर क्या फ्लैशी स्टाइल, यानी कि चमकदार वगैरह स्टाइलिश हो, लाइक गर्ल्स ही हो गई, ठीक है, किस तरह के अपने मार्केट में गया या पार्टी वगैरह में तो उस टाइप में ड्रेस पहन ली तो आप क्या होगा, अट्रैक्ट हो जाएगा उस ड्रेस के ऊपर, तो क्या हो जाएगा उसको हम क्या बोलते हैं, flamboyant, F L M B O Y N T.
ठीक है, याद रखिएगा फ्लेम पॉइंट। नेक्स्ट है to brighten up with lights, यानी कि जो कि चमकता हो पर कैसा, लाइट के जैसा हो, तो उसे क्या बोलेंगे, illuminate. I double L U M I N A T, illuminate मतलब ऐसे भी जाने इल्यूमिनेट होता है, लाइटें में यूज होता है इल्यूमिनेट लाइट। नेक्स्ट है थर्टी फोर में सेंट्रल कैरेक्टर इन स्टोरी और प्ले, यानी कि जिसका मान के चलिए किसी के केंद्र पर, मतलब केंद्र पर उसका क्या हो, कैरेक्टर हो, यानी चरित्र किसी स्टोरी या खेल का हो, एक पर्सन होता है उसको क्या बोलते हैं, protagonist. Protagonist, P R O T A G O N I S T, ठीक है। एक एंटीगोनिस्ट बताएं तो जो कि क्या होता है, बंगा भगवान में संदेह करता है कि नहीं है। तो एक होता है ना गाइज कि भगवान को मानता है उसे बोलते हैं atheist, A T H E I S T. लेकिन जो गॉड पे बिलीव नहीं करता उसे क्या बोलते हैं, सॉरी मैंने मिस्टेक किया, एथिस्ट। देखिए थिस्ट होता है T H E I S T, यानी कि जो अपने गॉड पर बिलीव करता है, लेकिन जो बिलीव नहीं करता है ना, आगे लगा दो ए और उसको थिस्ट रहेगा, A T H E I S T, atheist. और जो भगवान पर भरोसा करता है नहीं, वो क्या होता है, मतलब कि वो रहता है कन्फ्यूज़न में कि भगवान होते हैं कि नहीं, उसको बोलते हैं संदेह में होना, उसी को हम क्या बोलते हैं, एंटोगोनिस्ट बोलते हैं, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट आते हैं सेंट्रल वेयर बता दिया story of play protagonist. Next है thirty five, a place where plants are grown for sale, यानी कि वैसी जगह जहाँ पौधे को क्या उगाया जाता है बेचने के लिए, उसको हम क्या बोलते हैं, आप लोगों को पता होगा, जो इससे कि गांव से बिलोंग करते हैं तो पता होगा खेत होता है, ठीक है, मान के सब्जी, लेकिन हो गया उसे क्या बोलेंगे, नर्सरी, यानी कि nursery A N U R A C R Y, वो अलग या कि नर्सरी क्लास भी होता है, ठीक है, जो बच्चों के स्टूडेंट था, बट ये अलग है जरा, जहाँ पे आपको जैसे पौधों लगाया जाता है ना, किसी तरह कोई पौधा हो गया आपको बेचना रहेगा तो एक जगह आपको जिस प्रकार ग्रास होपर का बोलते हैं, ठीक है, ग्रास होपर होता है, घास वाला हो गया आपको, या आप सब्जी बेचता है तो वेजिटेबल उसको मार्केट में शॉपर बोल देंगे, ठीक है, शॉपिंग करना है जो भी है, मतलब सब अलग अलग चीज़ नाम है ना, तो उसी प्रकार जहाँ पे पौधों वगैरह को बेचा जाता है, जिस बहुत सारा सेलिंग होता है, उसे क्या बोलते हैं, nursery, N U R A C R Y, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं thirty six and that's the last question guys, to increase the speed, यानी कि स्पीड को बढ़ाना उसको क्या बोलते हैं। देखिए आप लोगों ने फिजिक्स में पढ़ा होगा, यहाँ पे लिखा गया एक्सेलरेट, यानी कि इंक्रीज जो स्पीड होता है उसके एक्सेलरेट। अब मैं बता दूं कि एक्सेलरेशन क्या होता है, एक्सेलरेशन होता है यानी कि त्वरण, तो वही एक्सेलरेट क्या होगा, त्वरण हो जाएगा। यानी किसी भी चीज़ में आप में स्पीड को और बढ़ाओगे ना, स्पीड चल रहा और उसको यदि जैसे बाइक ही चला रहे हो, अभी आपका बीस पर है, उसको बढ़ाओगे और स्पीड दोगे तो कितना होता है तीस, तो स्पीड के साथ में जो बढ़ रहा है ना उसको क्या बोलते हैं हम, त्वरण बोलते हैं, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं एक्सेलरेट या acceleration, A double C E L E E L E R A T. Okay guys, तो that's a complete thirty six your question. I think मेरे को लगता है टेंथ या टेन या ये फिफ्टीन मिनट लगे होंगे या उससे कम ही लगे होंगे, ठीक है। एंड आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और फ्रेंड के बाद शेयर करो। And thank you guys and sorry for any mistake. And आप हमारे चाहते हैं इस तरह का नेक्स्ट वीडियो देखें तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। And thank you guys.